हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है शुबम और आप देख रहे हैं इन दौरी इन आस्टेलिया आज मैं आपको कुछ ऐसी प्लेस पे लेके जाने वाला हूं जिसे देखकर आप काफी खुश हो जाएंगे इस्पेशली जो स्पोर्स लवर हैं और जो क्रिकेट लवर हैं उनके लिए ये प्लेस बहुत अच्छी है आज मैं आपको लेकर जाने वाला हूं ऑस्टेलिया के वन आप दी मोस्ट ब्यूटिफुल स्टेडियम जो की है एडिलेट में उसका नाम है स्टेडियम ओवेल जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पीछे ओवेल ये बहुत ही ब्यूटिफुल स्टेडियम है तो चलिए हम चलते हैं अंदर और देखते हैं इसका लुक अंदर से इस प्रेंद इस प्रेंडियम के बाहर एक छोटा सा कैनाल है जिसमें काफी टाइप के स्पोर्ट्स होते हैं यहां पर बोटिंग भी होती है यह स्टेडियम के जस्सामने आप देख सकते हैं यह बहुत ही पीसफूल और बहुत ही ब्यूटिफूल प्लेस है यहां पर सटेडे फ्राइडे काफी लोग आते हैं काफी इंजॉय करते हैं यहां पर बहुत इहां साइकलिंग भी होती है और स्पोर्ट्स भी होते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ साइकलिस्ट भी यहां साइकल कर रहे हैं और इ देख सकते हैं जैसे कि यहां पर boatings भी होती हैं यहां पर काफी लोग खड़े हैं और आप summers भी आने वाला है तो काफी type के sports भी होंगे और regular basis पर boatings भी होगी यहां पर काफी लोग आते हैं तो कि यह कि बहुत अच्छी बहुत ही beautiful जगा है और यह जगा एकदम बीचो बीच यह middle of the city है यह stadium भी middle of the city है तो यहां पर हर कोई आ सकता है easily transportation available है यहां पर so friends आप यह जैसे बहुत देख सकते हैं इसका per person charge है 20 डॉलर्स 20 डॉलर्स में आप यहां पर एक round ले सकते हैं काफी beautiful है यह हूंग आप यह में रगाड़ कि धड़ कि अपीछ दो कि आप द воспिते हैं आप है जगा है जगा मैंके आपको कि शीपीवदों कि बादे कि इसकते हैं कि अ सो फ्रेंड फाइनली मैं आ चुका हूँ एडिलेट ओवेल के बाहर जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही ब्यूटिफुल स्टेडियम हैं यहां पर काफी अच्छा लग रहा है आकर चलिए अंदर चलते हैं और देखते हैं स्टेडियम को अंदर से अब मैं खड़ा हूँ सर दोनाल ब्रेडमेन पवेलियन के सामने और मैं आपको एक बताना चाहूँगा कि इस ग्राउन पर जो सबसे हाइस रन बना हैं इंडिविज्वल वो सर दोनाल ब्रेडमेन ने ही बना हैं टेस्ट में जो की है 299 नॉट आउट और किसी इंडियन की अगर अपन बात करें जो यहां पर सबसे हाइ का विकेट लिये हैं किसी इंडियन ने सो वो लिये हैं कपिल पाजी ने जिन्होंने 19 विकेट इस ग्राउंड पर लिये होंगे आई होब फ्रेंड्स यह इंफोमेशन आपको अच्छी लगी होगी सो फ्रेंड्स अभी इस स्टेडियम में मेंटेनेंस का काम चल रहा है क्योंकि कुछ ही मंस में यहां पर मैचेस होने वाले हैं आप देख सकते हैं कि यह बहुत ही neat और clean stadium हैं आप देख सकते हैं आप उपर भी देखिए कुछ लोग वहाँ पर भी cleaning कर रहे हैं क्योंकि यह one of the most beautiful stadium है एडिलेट का और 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 जेलिया का तो आप इसको देख सकते हैं इसका इंटिरियर भी आप देख सकते हैं बहुत ही ब्यूटिफुली डिजाइन किया गया है इसे और आप देख सकते हैं यहां पर regular basis पर maintenance होता है बट अभी especially कुछ upcoming days में यहां पर match होने वाले हैं सो फ्रेंड फाइनली मैं स्टेडियम के बाहर आ चुका हूँ अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें मैं इसी तरह आपको new new place बताता रहूंगा और ऑस्टेलिया के बारे में कुछ important information देता रहू प्लीज बारे मैं को ठीज करें दो प्लीज़ करें और बारे में आपको समय करना एक्यार crafts बिदाने के बारे में अपको अफेता हुआ और आपको यूले करेंग